Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Bhindi fry. तो चलिए मज़ेदार चटपटी Bhindi fry को शुरू करते हैं। मैंने ली है 500 ग्राम भिंडी। मैंने भिंडी को धोकर पहुँच के ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसमें पानी बिल्कुल न रखें। कढ़ाई में वन टीस्पून ऑयल लेंगे और ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें कटी हुई भिंडी डालेंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है यहाँ पे। भिंडी को हमें चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेना है। इसे हल्के हाथ से मिक्स करेंगे ताकि ये टूटे नहीं। भिंडी को कवर नहीं करेंगे, ओपन ही फ्राई करेंगे। Bhindi fry हो चुकी है, अब इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है इसे। अब इसे निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में दो टीस्पून ऑयल लेंगे। ऑयल गर्म होने पर हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे। जीरे को थोड़ा फ्राई होने देंगे ऑयल में। अब इसमें बारीक चॉप की हुई प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे। मैंने यहाँ दो प्याज ली है और दो से तीन हरी मिर्च ली है। प्याज को यहाँ पर दो से तीन मिनट तक पकने दें। अब प्याज का कलर चेंज हो गया है तो अब इसमें हम मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और मसालों को मिक्स करेंगे। अब इसमें चॉप की हुई टमाटर डालेंगे। मैंने यहाँ दो टमाटर लिए हैं। अब टमाटर को मसाले में मिक्स करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। अब इसे कवर कर कर पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए या तब तक कि ये टमाटर पक ना जाए। अब मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। अब इसे लिड हटा कर देखेंगे। टमाटर पक गए हैं और अब इसमें फ्राई की हुई भिंडी डालेंगे। भिंडी को मसाले में मिक्स करेंगे और इसे कवर कर देंगे और इसे पकने देंगे लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद लिड हटाकर चेक करेंगे तो भिंडी यहाँ पक गई है। अब भिंडी में ऊपर से नींबू डालेंगे। तो बस Bhindi fry तैयार है। अब इसे सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं भिंडी कितनी चटपटी और मज़ेदार दिख रही है। आप इसे एंजॉय कीजिए रोटी, पराठे, पूड़ी या राइस के साथ। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।